मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि BCA के पेपर कहां से डाउनलोड करने हैं और कैसे डाउनलोड करने हैं तो आपको सबसे पहले Chrome ब्राउजर खोलना है या फिर कोई भी ब्राउजर जो आप यूज़ करते हैं उसमें जाहिए और लिखिए onlinestudy.xyz onlinestudy.xyz एंटर कीजिए और यह लोड हो रहा है यह जो साइट है इस पर बहुत साइड डेटा है जैसे हिस्ट्री से रिलेटेड नोट से रिलेटेड बहुत सा इसी जाहिए इस पर तो इसमें जो मेन्यू बार है मेन्यू बार में CCSU question paper के नाम से एक section है उसमें drop down में जाकर BCA पर क्लिक करना है जैसे ही BCA पर क्लिक करेंगे नीचे पेज खुल जाएगा BCA paper के नाम से इसमें सभी paper के notes मिलेंगे मतलब notes नहीं paper है ये तो paper के बिल्कुल index type में बने हुए हैं तो फर्स सेमेस्टर सेकिंड सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर फिफ्ट सेमेस्टर सिक्सेमेस्टर तक के paper है तो मैं आपको एक paper download करके दिखाऊंगा अभी मैस का फर्स सेमेस्टर का इसमें जो फर्स सेमेस्टर का paper है मैस का 2019 का paper उसपे क्लिक किया मैंने और नीचे जाऊंगा देखिए इस paper में यह live view है paper का इसके उपर यह arrow का sign आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे तो यह new window में new tab में खुल जाएगा new tab में जाकर यह load हो रहा है अभी देखिए यह paper load हो चुका है तो इसे कैसे download करना है उपर यह download का बटन आ रहा है बटन sign इस पर क्लिक करेंगे और यह paper download हो गया है देखिए site में नीचे लिखा है BCA first semester mathematics PDF इस पर क्लिक करेंगे यह देखिए आपके computer में मैं जो यूज कर रहा हूं मेरे computer में download हो चुका है तो ऐसे ही इस site पर बहुत सा ही चीज़े हैं कि हिस्ट्री से रिलेटेड कोर्सन पेपर से रिलेटेड नोट से रिलेटेड सभी चीज़े हैं इस पर तो आप इसे अपने कोर्स के लिए भी प्रैफर कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद